अगर आपने एस्ट्रल पाइप के अंदर एक लाख रुपए लगाया होता ठीक आज से दस साल पहले, तो आज आपके पास पैंतालीस लाख रुपए होते। इसके अलावा डिविडेंड अलग से होता। अब आपके मन में इच्छा हुई काश मैं भी उस समय पे एस्ट्रल पाइप में निवेश कर लेता, लेकिन दोस्तों उस समय पे देखिए एस्ट्रल पाइप को कोई भी नहीं जानता था, वो भी एक तरह का कुछ पचास साठ रुपए के आसपास घूमता था। लेकिन जिन लोगों ने उसके बिजनेस पे भरोसा किया आज उनको काफ़ी अच्छा मुनाफा हो रहा है। लेकिन दोस्तों एक कहावत है कि हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ। दोस्तों आज काफ़ी समय के बाद एक बार फिर से हमारे पास मौका आया है कि हम भी एस्ट्रल पाइप की तरह मल्टी बैग रिटर्न, जी नहीं मैसिव मल्टी बैग रिटर्न कमा सके। तो दोस्तों मैं आपके सामने लाया हूँ आज एक ऐसा माइक्रो कैप स्टॉक जो कि आपको एस्ट्रल पाइप जैसा रिटर्न देने का दमखम रखता है, लेकिन दोस्तों उसकी एक कॉस्ट है। देखिए दोस्तों आपने ये डायलॉग तो जरूर सुना होगा,
लेकिन इसमें बहुत रिस्क है। रिस्क है तो इश्क।
क्योंकि by nature micro cap stock काफ़ी रिस्की होते हैं। तो अगर आप इस स्टॉक में रिस्क ले सकते हो तभी आप इसमें निवेश करने की सोचिए, क्योंकि बिना रिस्क लिए आप कभी भी अच्छा पैसा नहीं कमा सकते हो। अब आपके मन में सवाल होगा कि अगर हम माइक्रो कैप स्टॉक में निवेश करते हैं तो हमें किस तरह का रिस्क हमें देखने को मिल सकता है।
जरा रिस्क से इश्क है तो कूद पड़ो, या तो डूबोगे या तो उड़ोगे।
जी हाँ दोस्तों, स्मॉल कैप या फिर माइक्रो कैप स्टॉक के अंदर आपका पूरा कैपिटल वाइप आउट हो सकता है या फिर आपका पैसा टेन एक्स या फिर ट्वेंटी एक्स भी हो सकता है। और जैसा कि वॉरेन बफेट भी बोलते हैं, risk comes from not knowing what you are doing, यानी कि रिस्क हमें तब ज़्यादा होता है जब हमें ये नहीं पता होता कि हम क्या कर रहे हैं। तो आज हम जिस माइक्रो कैप स्टॉक में निवेश करने के बारे में सोचने वाले हैं तो सबसे पहले हम उसका बिजनेस समझेंगे। तो दोस्तों इस कंपनी का नाम है captain pipe. इस कंपनी की शुरुआत दो हज़ार दस में हुई थी और ये एक गुजरात बेस्ड कंपनी है। दोस्तों जब भी मैं किसी स्मॉल कैप कंपनी को स्टडी करता हूँ तो सबसे पहले मैं उसके अंदर देखता हूँ कि वो कंपनी क्या करती है। तो देखिए ये कंपनी डिफरेंट तरह के पाइप बनाती है जिनका इस्तेमाल प्लम्बिंग सॉल्यूशन और एग्रीकल्चर सॉल्यूशन के अंदर किया जाता है। तो अब हम इन सभी को थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं कि इनका इस्तेमाल कहाँ कहाँ पर होता है। तो एग्रीकल्चर सॉल्यूशन के अंदर इनका पहला पाइप आता है इनका कोलम पाइप्स, जिनका इस्तेमाल सबमर्सिबल पंप सेट के रूप में किया जाता है। इसके बाद आता है फिर इनका rigid UPVC pipe and fittings, जिनका इस्तेमाल एग्रीकल्चर के अंदर किया जाता है। फिर आता है सीपीवीसी प्लम्बिंग सिस्टम, जो कि hot and cold water application में यूज किए जाते हैं। और फिर है यूपीवीसी प्लम्बिंग सिस्टम, जो कि सिर्फ कोल्ड वाटर के लिए इस्तेमाल में आते हैं। और फिर आता है S W R pipe and fittings, यानी कि sewage water and rain water discharge system, mainly इनका इस्तेमाल सीवेज वाटर के अंदर किया जाता है। इसके अलावा कंपनी सीपीवीसी, पीवीसी और यूपीवीसी सॉल्वेंट सीमेंट बनाती है। अब ये एक तरह की एमसील टाइप की, अ, सॉल्वेंट रहता है, जहां पर मान ले कोई लीकेज है तो वहां पर इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनी एच पाइप यानी कि हाई डेंसिटी पॉलीइथाइलाइन पाइप भी बनाती है, जिनका इस्तेमाल oil and gas transmission, sewage pipe system, domestic system और टेलीफोन केबल सेटअप के रूप में इन पाइप का इस्तेमाल होता है। अब हम जानते हैं इस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी के बारे में। तो इस कंपनी के पास अभी तक केवल एक ही प्लांट है जो कि राजकोट के अंदर है। इनका ये प्लांट फुली इक्विप्ड है हाईटेक मशीनरी एंड टूल्स जो कि जापानीज और जर्मन टेक्नोलॉजी से लैस हैं। इनके प्लांट में दो तरह की मशीन है। पहली है एक्सट्रूशन मशीन जिससे कि column pipe, pressure pipe, plumbing pipes बनते हैं। ये मशीनें इनकी जर्मन टेक्नोलॉजी की है। दूसरी है इनके पास इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन जिससे कि एग्री फिटिंग और प्लम्बिंग फिटिंग्स बनाते हैं। कंपनी का बिजनेस समझने के बाद अब हम देखते हैं इस कंपनी के कुछ फाइनेंशियल रेशियो। तो इस कंपनी की मार्केट कैप अभी 425 करोड़ रुपए की है। प्राइस टू अर्निंग इसमें काफी ज्यादा है जो कि 146.9 का है। रिटर्न ऑन इक्विटी 12.7 परसेंट, आर ओ सी अठारह पॉइंट सात परसेंट है, डेट टू इक्विटी पॉइंट वन थ्री है और इस कंपनी पे कुछ ढाई करोड़ रुपए कर्ज है और इस कंपनी पे कुछ छह करोड़ रुपए का रिजर्व है। तो ये एक अच्छी बात है कि कंपनी माइक्रो कैप होने के बावजूद भी कंपनी पे देखिए कर्ज कम है और इस कंपनी के पास कुछ रिजर्व भी है। दोस्तों अब हम चेक करते हैं कि पास्ट में इस कंपनी ने कैसा परफॉर्मेंस किया है, किस तरह से इनकी सेल्स में हमें ग्रोथ देखने को मिली है। अब हम एक बार वो भी चेक कर लेते हैं। इस कंपनी का रेवेन्यू एफ आई ट्वेंटी के अंदर 45 करोड़ का था, जो कि देखिए एफ आई ट्वेंटी टू तक आते आते ये बयासी करोड़ तक पहुंचा और अभी एफ आई ट्वेंटी थ्री के अंदर ये पिचासी करोड़ तक पहुंच गया है। तो इसने पिछले चार साल के अंदर अपने रेवेन्यू में तेईस परसेंट की दर से अपने ग्रोथ दिखाई है। इसके बाद हम चेक करते हैं कि इस कंपनी ने इबिटा के अंदर कैसे ग्रोथ दिखाई है। तो एफ आई ट्वेंटी के अंदर इस कंपनी का इबिटा कुछ 2.6 करोड़ का था, जो कि एफ आई ट्वेंटी टू तक आते आते ये कुछ दो करोड़ सत्तर लाख रुपए का था, यानी कि ये एक तरह से देखिए फ्लैट था। लेकिन एफ आई ट्वेंटी थ्री तक आते आते ये चार करोड़ तक पहुंच गया है। इस कंपनी ने अपने इबिटा के अंदर पिछले चार साल में हमें पंद्रह परसेंट के सी ए जी आर से ग्रोथ दिखाई है। इसके बाद हम चेक करते हैं कि इस कंपनी के अंदर नेट प्रॉफिट हमें किस दर से बढ़ता हुआ हमें देखने को मिला है। तो एफ आई ट्वेंटी के अंदर इस कंपनी के पास केवल 40 लाख रुपए का प्रॉफिट था और एफ आई ट्वेंटी थ्री के अंदर इस कंपनी ने एक करोड़ अस्सी लाख रुपए का नेट प्रॉफिट दर्ज किया है। तो यहाँ पर देखिए सभी के सभी नंबर मिलियंस के अंदर हैं, तो मैं आपको इसको करोड़ में कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। तो पिछले चार साल में इस कंपनी के नेट प्रॉफिट में हमें पैंसठ परसेंट के सी ए जी आर से हमें बढ़त देखने को मिली है। वहीं इस कंपनी की नेटवर्थ हमें पिछले चार साल के अंदर 32% के सी ए जी आर से बढ़ते हुए देखने को मिली है, जो केवल एफ आई ट्वेंटी के अंदर आठ करोड़ अस्सी लाख पे थी, जो कि एफ आई ट्वेंटी थ्री तक आते आते अब ये कुछ 20 करोड़ तक की पहुंच चुकी है। तो देखिए इस कंपनी के ऊपर कर्ज काफी कम है, कंपनी के पास रिजर्व भी है, कंपनी का नेट प्रॉफिट में भी हमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। तो कुल मिला के देखिए जो इसके नंबर वाइज है, ये एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है।
अब दोस्तों अब हम चेक करते हैं कि इस कंपनी के अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। तो इस कंपनी के अंदर प्रमोटर का स्टेक इस समय 72.23% का है। इसके अलावा सारा स्टेक देखिए पब्लिक के पास है। एफ I और डी आई का इसमें अभी तक कोई भी स्टेक नहीं है। इसके बाद हम चेक करते हैं कि इस कंपनी के प्रमोटर कौन है। तो देखिए इस कंपनी के प्रमोटर है मिस्टर रमेश खिचाड़िया और गोपाल खिचाड़िया। ये दोनों ही देखिए सगे भाई हैं। तो गोपाल जी इस कंपनी से कुछ छब्बीस लाख तिरानवे हजार रुपए की सैलरी लेते हैं। वही रमेश जी इस कंपनी से देखिए कोई भी सैलरी अभी तक नहीं लेते हैं, लेकिन रमेश जी के पास इस कंपनी के तीन लाख तेईस हजार शेयर्स जरूर हैं। दोस्तों अब हम चेक करते हैं कि इस कंपनी के पास देखिए कौन-कौन से रिस्क और कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस कंपनी के सामने कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी है। तो देखिए भारतीय सरकार एग्रीकल्चर इंडस्ट्री को काफ़ी बढ़ावा दे रही है, तो इसका मतलब कि सीधा इस कंपनी को भी फायदा होने वाला है। इसके अलावा पाइप इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी देखिए ह्यूज पोटेंशियल है आगे ग्रो करने को, तो इस कंपनी को भी देखिए बेनिफिट होने की उम्मीद है। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री के अंदर जिस तरह से हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है वो डायरेक्टली बेनिफिट देगी पाइपिंग इंडस्ट्री को भी, तो यहाँ से भी कंपनी को बेनिफिट मिलने की उम्मीद है। अगर हम इसके रिस्क की बात करते हैं तो देखिए जहाँ पर ग्रोथ होगी तो वहाँ पर देखिए कंपटीशन भी आएगा। तो ऐसे में देखिए इस इंडस्ट्री के अंदर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए काफ़ी बड़े-बड़े खिलाड़ी जैसे कि एस्ट्रल पाइप, तो यहाँ पर देखिए कंपटीशन भी रहेगा। इसके अलावा इस कंपनी को एक रिस्क है कि जो इनका रॉ मटेरियल है वो देखिए काफ़ी फ्लक्चुएट होता रहता है, तो ऐसे में इस कंपनी के जो मार्जिन है फिर वहाँ पर हमें एक प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो ये थे इसके कुछ रिस्क और इसकी अपॉर्चुनिटीज। अब दोस्तों देखिए अब तक हमने इस कंपनी के सभी पहलू पे बात कर ली है, हमने इनका बिजनेस देख लिया है, कैसे इनके नंबर है हमने इसको वो भी चेक कर लिए हैं। अब हम निकालते हैं एक कंक्लूजन। देखिए सबसे पहला सवाल है कि इस कंपनी का मान लीजिए आपको बिजनेस समझ में आ गया है, तो आपको ध्यान में अब ये रखना है कि आपको केवल इस कंपनी में वही पैसा निवेश करना है। अगर मान लीजिए कल को पैसा आपका डूब भी जाता है तो आपको कोई दुख ना हो। दूसरा, आपको इस चीज़ के लिए देखिए तैयार रहना होगा कि इस कंपनी के अंदर देखिए काफ़ी दिन तक लगातार आपको अपर सर्किट या फिर आपको लोअर सर्किट देखने को मिल सकते हैं। और दूसरा इसके अंदर एक पॉइंट है कि इस कंपनी के अंदर देखिए लिक्विडिटी की एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये थी एक ऐसी माइक्रो कैप जो कि मुझे लगता है कि आगे चलकर एस्ट्रल पाइप बन सकती है। अब देखिए बनेगी कि नहीं बनेगी वो तो देखिए हमें समय बताएगा और उसके लिए हमें वेट करना होगा। लेकिन सबसे पहले जरूरी है कि हमें इस कंपनी के बिजनेस को अच्छे से खुद से एनालिसिस करना होगा। अगर बिजनेस समझ में आए तो ही निवेश कीजिए। तो दोस्तों अब मैं आपसे मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ये ज़रूर कर देना।